Bollywood फिल्मों का इतिहास बहुत पुराना है। जाने कितनी ही फिल्में बन चुकी, हज़ारों स्टार्स हैं, टेक्नीशियंस हैं, तो जाहिर सी बात है इन सबसे संबंधित हज़ारों किस्से भी होंगे। तो आज के इस एपिसोड में हम कुछ दिलचस्प किस्से आपको सुनाएंगे जो शायद आपको पसंद भी आएं। वैसे भी हमारी आज की पीढ़ी पुरानी फिल्मों के दो चार नाम तो ज़रूर जानते होंगे, लेकिन गाने कैसे बनते थे उस वक्त, स्टार्स कैसे होते थे, उनकी पार्टीज़ कैसी होती थी, फिल्म बनने का प्रोसेस कितना अलग था, ये शायद उन्हें ना पता हो। इसलिए हम अपने एपिसोड में कोशिश करते हैं कि पुरानी फिल्मों से संबंधित कुछ जानकारियां आप तक पहुंचाते रहें। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। Welcome to पलट तेरा ध्यान किधर है। साठ के दशक में Bollywood फिल्मों में एक से एक सुरीले गाने बने। कई तो ऐसी फिल्में रहीं जो केवल अपने गानों के लिए चर्चा में रही, जैसे गाइड, बरसात की रात, दिल अपना और प्रीत पराई, मंजिल और संगम। ये वो दौर था जब मदन मोहन, एस डी बर्मन, शंकर जयकिशन जैसे म्यूजिक डायरेक्टर्स का जलवा था और इन्हीं के बीच अच्छे गीतकारों की भी कमी नहीं थी, जिन्होंने बेहद खूबसूरत गीत भी लिखे थे। इन्हीं में से एक थे मजरूह सुल्तानपुरी। मजरूह सुल्तानपुरी Bollywood की सबसे बड़ी शख्सियतों में से एक मानी जाती है। उनके लिखे अनगिनत गानों ने Bollywood फिल्मों की शोभा बढ़ाई। मजरूह सुल्तानपुरी उस वक्त अपने पीक पर थे और उनकी बातों को कोई नज़रअंदाज भी नहीं करता था। उनका कहना था कि बिना उर्दू के शब्दों के कोई गाना लिखा ही नहीं जा सकता। हर गीत में उर्दू लफ्ज़ आपको डालना ही पड़ेगा, वरना कोई गाना बन नहीं पाएगा। उस वक्त के एक और मशहूर कवि थे गोपाल दास नीरज, जो मजरूह सुल्तानपुरी की बात से सहमत नहीं थे और उन्होंने फैसला किया कि वो एक ऐसा गीत लिखेंगे जिसमें एक भी उर्दू का शब्द इस्तेमाल ना किया गया हो। वो गाना था 1970 में रिलीज्ड फिल्म प्रेम पुजारी का रंगीला रे। इस पूरे गाने में एक भी उर्दू शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया था। इसी फिल्म का दूसरा गाना फूलों के रंग से भी इन्होंने ही लिखा था। उसमें भी यदि दो तीन शब्दों को हटा दे तो ज्यादातर गाने के बोल Hindi के ही थे।
लेना होगा जन्म हमें।
1951 में राज कपूर ने फिल्म बनाई थी आवारा। इसके बाद उन्हें पूरी दुनिया में लोग जानने लगे थे, खास तौर से रशिया में, क्योंकि वहां के एक गाने का कॉपी करके इस फिल्म आवारा में इस्तेमाल किया गया था। ये एक रीज़न हो सकता है कि भले ही राज कपूर साहब ने कॉपी किया हो सॉन्ग, लेकिन ये गाना उन रशियंस के दिल के करीब ज़रूर हो गया था। ये गाना था आवारा हूँ।
आवारा हूँ, आवारा हूँ।
आवारे
खैर, ये सब तो शायद आपको पता ही हो, लेकिन इस फिल्म की जो सबसे खास बात थी कि Bollywood फिल्मों में ऐसा पहली बार होने जा रहा था कि एक गाने को सपने में दिखाना था, यानी ड्रीम सीक्वेंस सॉन्ग। इससे पहले कभी भी फिल्मों में ड्रीम सीक्वेंस का इस्तेमाल नहीं किया गया था। हर नई चीज जब आप पहली बार करते हो तो रिस्क तो जरूर होता है, लेकिन अगर वो प्रयोग सक्सेसफुल हो जाए तो सारा श्रेय भी आपको ही जाता है। राज कपूर साहब ने आवारा फिल्म के एक गाने घर आया मेरा परदेसी को ड्रीम सीक्वेंस के तौर पर यूज किया। उन्हें थोड़ी चिंता जरूर थी कि इससे पहले ऑडियंस ने ऐसा कुछ देखा नहीं है, पता नहीं वो समझ पाएंगे कि ये गाना सपने में चल रहा है या नहीं। खैर, गाना बना भी, शूट भी हुआ और फिल्म रिलीज भी हुई और हम सब जानते हैं कि ये एक सुपरहिट गाना साबित हुआ था। इस फिल्म में एक खास बात और ये थी कि फिल्म में एक जज का किरदार निभाया था लाला दीवान बशेश्वर ने, जो कि राज कपूर के दादाजी थे। राजकुमार और मीना कुमारी की एक सुपरहिट फिल्म थी काजल। इस फिल्म की शूटिंग के वक्त राजकुमार साहब को एक डायलॉग बोलना था मीना कुमारी को, जिन्हें वो शराब पिलाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इस सिचुएशन के लाइंस मिल नहीं रहे थे। तो फिल्म निर्देशक राम माहेश्वरी ने साहिर लुधियानवी से बात की और उन्हें सिचुएशन समझाया। इस पर साहिर साहब ने लाइंस लिखे, छू लेने दो नाजुक होंठों को। एक्चुअली में ये एक डायलॉग था जो राजकुमार को मीना कुमारी से कहना था, लेकिन जब संगीतकार रवि जी ने ये लाइंस सुनी तो वो बहुत खुश हुए और बोले ये लाइंस इतनी खूबसूरत है कि इसे डायलॉग्स में यूज करने की बजाय इस पर गाना बनाया जाए। लेकिन फिल्म निर्देशक राम माहेश्वरी नहीं चाहते थे कि राजकुमार गाना वाना गाएं, वो चाहते थे वो डायलॉग्स ही बोले बस। लेकिन फिर संगीतकार रवि जी भी अपनी बात पर अड़ गए कि इसको गाना ही बनाना चाहिए। काफी वाद विवाद के बाद आखिरकार साहिर जी ने इसके दो अंतरे और लिख डाले। हालांकि रवि चाहते थे कि इसमें चार अंतरे हों, इसलिए वो साहिर जी से दोबारा मिलना चाहते थे, लेकिन साहिर जी शहर से बाहर कुछ दिनों के लिए घूमने निकल गए थे। उन्हें काफी ढूंढा गया लेकिन वो मिले नहीं। हार कर रवि जी ने दो अंतरों के साथ ही इस गाने को बनाने का फैसला किया और इस गाने को मोहम्मद रफ़ी साहब से गवाया। जब इस गाने की रिकॉर्डिंग पूरी हुई तो स्टूडियो में बैठे सभी लोगों ने तालियां बजाई और गाने की खूब तारीफ हुई। फिल्में यानी ब्लैक एंड व्हाइट फिल्मों के ज़माने में जॉनी वॉकर से लेकर भगवान दादा जैसे कई कॉमेडियंस रहे जिन्होंने फिल्मों में लोगों को खूब हंसाया, लेकिन इन सब में केवल एक ही ऐसी फीमेल आर्टिस्ट थी जिसने कॉमेडी में इन सबको बराबर की टक्कर दी, और वो थी टुनटुन, जिनका असली नाम था उमा देवी खत्री। फिल्म इंडस्ट्री की ये पहली फीमेल कॉमेडियन थी, लेकिन शायद बहुत कम लोग जानते होंगे कि वो एक प्रोफेशनल प्लेबैक सिंगर भी थी, जिन्होंने कौन चला मेरी आंखों में और आज मची है धूम झूम खुशी से जैसे गाने गाए थे। नहीं सुने आपने? तो ये गाना तो डेफिनेटली आपने सुना होगा।
अफसाना लिख रही हूँ बेकरार का।
जी हाँ, इस एवरग्रीन गाने को गाया था टुनटुन यानी कि उमा देवी खत्री ने।
आंखों में रंग भर के तेरे इंतजार का।
पंडित भारत व्यास जी एक प्रसिद्ध गीतकार थे। 1957 की बात है जब उनका अपने बेटे से किसी बात को लेकर बहस हो गई, जिसके कारण उनका बेटा घर छोड़कर चला गया। काफी दिन तक उसे ढूंढते रहे लेकिन वो मिला नहीं। थक हार कर भारत व्यास घर लौट आए। दो दिन तीन दिन गुजर जाने के बाद भी जब वो वापस नहीं लौटा तो भारत व्यास काफी दुखी रहने लगे। घंटों बैठकर बेटे को याद करते रोते रहते। उन्हीं दिनों प्रोड्यूसर संतोष गोयल उनके पास आए, जो एक फिल्म बना रहे थे जन्म जन्म के फेरे, जिसके लिए वो चाहते थे कि व्यास जी एक गीत लिखें। लेकिन व्यास जी तो शोक के सागर में गोते लगा रहे थे, दुखी थे, इसलिए उन्होंने उस प्रोड्यूसर को वहां से जाने के लिए कह दिया। लेकिन व्यास जी की पत्नी ने संतोष गोयल को भरोसा दिलाया कि शाम को आइए, आपको आपका गाना तैयार मिलेगा। पत्नी के कहने पर व्यास जी ने गाना लिखना शुरू किया और अपने बेटे को याद करते हुए पूरा गाना लिख डाला। ये गाना था जरा सामने तो आओ छलिया। इस गीत का पहला अंतरा गौर से सुनने पर पता चलता है कि वाकई में ये एक पिता का पुत्र के लिए प्रेम ही था, जिसे उन्होंने शब्दों में पिरोकर गीत लिख डाला था। इसका अंतरा था, हम तुम्हें चाहें तुम हमें ना चाहो, ऐसा हो नहीं सकता।
हम तुम्हें चाहें तुम नहीं चाहो।
खैर, ये गाना ब्लॉकबस्टर गीत साबित हुआ और रेडियो प्रोग्राम में ये गाना एक साल तक नंबर वन पर रहा था।
जरा सामने तो आओ छलिए।
1959 में राजेंद्र कुमार की एक फिल्म रिलीज हुई थी जिसका नाम था गूंज उठी शहनाई। यह फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। फिल्म में काम करने वाले हर कलाकार, हर टेक्नीशियन, म्यूजिक डायरेक्टर, गीतकार सब बहुत खुश थे। लेकिन एक ऐसा शख्स भी था जो इस फिल्म का हिस्सा तो था, लेकिन वो नाराज था, क्रोधित था। इस इंसान का नाम था रामलाल। रामलाल एक शहनाई वादक थे जो गानों में शहनाई बजाते थे। गूंज उठी शहनाई फिल्म में पहली बार उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई बजाई थी। फिल्म के पोस्टर्स से लेकर जहां-जहां फिल्म की पब्लिसिटी की गई, उसमें इस बात को सबसे ज्यादा हाईलाइट किया गया कि इस फिल्म में बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई बजाई है, जिसकी वजह से फिल्म को अच्छी खासी पब्लिसिटी भी मिल रही थी। लेकिन इस फिल्म के बैकग्राउंड म्यूजिक और गानों में बिस्मिल्लाह खान से ज्यादा शहनाई रामलाल ने बजाई थी, लेकिन नाम इस्तेमाल किया गया बिस्मिल्लाह खान का। फिल्म के क्रेडिट्स में भी बिस्मिल्लाह खान का नाम सबसे ऊपर रखा गया और रामलाल का नाम चौदह असिस्टेंट्स में। इस बात से रामलाल इतने नाराज हुए कि उन्होंने कसम खा लिया कि वो फिल्म गूंज उठी शहनाई कभी देखेंगे ही नहीं, और उन्होंने तमाम उम्र इस कसम को निभाया भी। गूंज उठी शहनाई में रामलाल को क्रेडिट्स तो नहीं मिला, लेकिन वी शांताराम उनके संगीत से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने रामलाल को अपनी फिल्म सहरा में म्यूजिक डायरेक्टर ही बना दिया।
दोस्तों, इसी प्रकार के कई रोचक किस्से हैं जो Bollywood में घटित होते रहे हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा और कौन सा हिस्सा आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Follow me on Twitter and Instagram. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।